Dhaakad में अग्नि की भूमिका निभाने वाली kangana ranaut बोली, मेरा किरदार फिल्म से परे मुझ में रहेगा। हेलो एंड नमस्कार, आप सभी का स्वागत है FilmiFox के Unseen fact segment में, जहां पर हम बात कर रहे हैं kangana ranaut की आने वाली फिल्म dhakad की। kangana ranaut अपनी आगामी फिल्म dhakad को लेकर भावुक हो गई, क्योंकि वो शूटिंग के अंत के करीब थी। कंगना पिछले कुछ हफ्तों से बुदापेस्ट में इस action film की शूटिंग कर रही थी। कंगना ने लिखा कि फिल्म में उनके चरित्र ने उन पर लंबे समय तक प्रभाव छोड़ा है। ये चरित्र फिल्म से परे मुझ में रहेगा। वो अपने और अपने भीतर के राक्षसों के बावजूद उठेगा। फिल्मों से ज़्यादा अपनी बयानबाजी को लेकर चर्चा में रहने वाली kangana ranaut की upcoming film dhakad को लेकर एक बड़ी खबर सामने आई है, जो उनके चाहने वालों के लिए किसी बड़ी खुशखबरी से कम नहीं है। बॉलीवुड में अब तक जितनी भी हाई बजट फिल्मों का निर्माण हुआ है, वो पुरुष प्रधान फिल्म ही रही है। वहीं जिस फिल्म की लीड हीरो फीमेल एक्ट्रेस हो भी, तो उस फिल्म का बजट सामान्य ही या काफ़ी कम रहा है। लेकिन बॉलीवुड की बेबाक ब्यूटी kangana ranaut इसका रिकॉर्ड तोड़ने को रेडी है। सूत्रों की माने तो कंगना की फिल्म dhakad बॉलीवुड की सबसे हाई बजट महिला प्रधान होने वाली है। अब ये तो सब जानते हैं कि कंगना जब भी कुछ करती हैं या करना चाहती हैं, वो सबसे अलग होता है। ऐसे में फिल्म रिलीज के बाद चाहे जैसा प्रदर्शन करे, लेकिन फिलहाल कंगना ने इंडिया की first female centric high budget film में काम करके इस लिस्ट में पहले नंबर पर अपना नाम जरूर शामिल कर लिया है। raznish razi ghai द्वारा निर्देशित kangana ranaut की आने वाली फिल्म dhakad एक जासूसी थ्रिलर है। कंगना एजेंट अग्नि नामक एक अधिकारी की भूमिका निभाते हुए नजर आएंगी। फिल्म का पहला शेड्यूल पहले मध्य प्रदेश में शूट किया गया था, फिर बुदापेस्ट में कई सीन्स को फिल्माया गया है। फिल्म से जुड़ी जानकारी kangana ranaut अपने फैंस के साथ शेयर करती रही। उन्होंने सोशल मीडिया पर एक वीडियो शेयर करते हुए बताया था कि एक एक्शन सीन पर 25 करोड़ की बड़ी रकम खर्च की है। उन्होंने वीडियो में कैप्शन दिया था, कभी नहीं देखा कि कोई डायरेक्टर रिहर्सल को इतना समय और महत्व देता हो। कल रात सबसे बड़े एक्शन दृश्यों की सीक्वेंस को शूट किया जाएगा, लेकिन मैं तैयारी के पैमाने को देखकर हैरान हूं। कितना कुछ सीखने को मिल रहा है। एक एक्शन सीक्वेंस पर ही 25 करोड़ से अधिक खर्च किए जा रहे हैं। हाल ही में एक्ट्रेस kangana ranaut ने बुदापेस्ट में अपनी स्पाई थ्रिलर फिल्म dhakad की शूटिंग पूरी की थी। dhakad में arjun rampal और divya dutta भी प्रमुख भूमिकाओं में हैं। raznish razi ghai द्वारा निर्देशित और sohel maklai प्रोडक्शंस और एसाइलम फिल्म्स के बैनर तले फिल्म का निर्माण किया गया है। वहीं 48 वर्षीय अभिनेता arjun rampal अपनी आगामी फिल्म dhakad में एक दिलचस्प भूमिका निभा रहे हैं, जहां kangana ranaut ने dhakad में एक रैम्बो एक्स सैनिक की भूमिका निभाई है।
वहीं अर्जुन रामपाल को रुद्रवीर नामक खलनायक के रूप में देखा जा सकता है। Dhaakad में अपनी भूमिका के लिए अर्जुन के स्पाइक स्टाइल किए गए व्हाइट बालों और काली दाढ़ी के लुक में एक नाटकीय कॉन्ट्रास्ट जुड़ जाता है, जो शानदार होने के साथ साथ काफी चर्चाओं में बना हुआ है। वहीं kangana ranaut की माने तो Dhaakad न केवल उनके करियर के लिए एक बेंचमार्क फिल्म है, बल्कि भारतीय सिनेमा के लिए भी एक महत्वपूर्ण मोड़ होगी। फिल्म बड़े पैमाने पर बनाई गई है। इस फिल्म का बजट अब तक सत्तर अस्सी करोड़ रुपए के बीच पहुंच गया है, जिसमें फिलहाल प्रमोशन कॉस्ट शामिल नहीं है। नॉर्मली ये करीब तीस करोड़ रुपए के आसपास रहती है, यानी कंगना की सौ करोड़ रुपए की प्रोडक्शन कॉस्ट वाली पहली फिल्म होगी। इतना पैसा अब तक बॉलीवुड में किसी एक्ट्रेस की फिल्म पर नहीं खर्च किया गया है जिसमें वो अकेली लीड रोल में हो। उन्होंने रैपर पार्टी की कई तस्वीरें साझा की थी। पार्टी में पूरा क्रू और कंगना की बहन रंगोली चंदेल ने शिरकत की थी। आप इस फिल्म से जुड़े किसी अन्य तथ्य को शेयर करना चाहते हो, प्लीज़ कमेंट करें। साथ ही सुझावों का भी स्वागत है। FilmiFox आपका धन्यवाद करता है। नमस्कार।